स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो ये इंडियन प्रीमियर लीग का सड़सठवां match Mumbai Indians versus Lucknow Super Giants की टीम के बीच में खेला जाएगा। इस मैच के बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखना ताकि आपको सब कुछ अच्छे समझ में आ जाए और आप लोग अपनी खुद से बेहतरीन टीम बना पाओ। तो दोस्तों इस मैच के बारे में बात करें तो ये मैच दोनों ही टीम के लिए उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा नहीं। दोनों ही टीम आपको यहाँ पे कुछ एक्सपेरिमेंट भी करते हुए दिख सकती हैं, क्योंकि ये लास्ट लीग के मैच चल रहे हैं और दोनों ही टीम के लिए उतने ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे नहीं। तो इन मैचेस में आप लोग यहाँ पे कम इन्वेस्टमेंट करके भी चल सकते हो, क्योंकि ये मैच काफी रिस्की रहते हैं, तो इस वजह से आप लोग यहाँ पे कम इन्वेस्टमेंट करके चलना वही ठीक रहेगा। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पे डेट एंड टाइम की बात करें तो ये मैच 17 अप्रैल शाम साढ़े सात बजे से वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में खेला जाएगा। मैच फॉर्मेट की बात करें टी ट्वेंटी का ये फॉर्मेट रहने वाला है। अगर दोस्तों अभी तक आप लोग मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि टॉस के बाद की सारी अपडेट आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलेगी और जो इस मैच की फाइनल टीम होगी वो भी वो टेलीग्राम पर ही देने वाला हूं। तो इस वजह से आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं पिच रिपोर्ट से। तो दोस्तों इस पिच की बात करें तो ओवरऑल ये बैटिंग के लिए काफी अच्छा विकेट रहता है। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ का 170 का रहा है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो विकेट मिलते हैं वो पेसर्स को ज्यादा मिलते हैं, तो उसी के हिसाब से आप लोग अपनी टीम क्रिएट करना। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग इस वेन्यू के बारे में थोड़ा सा और जाने तो टोटल टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के यहाँ पे अभी तक 117 मैचेस खेले गए हैं, जिसमें से तिरपन बार पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती है, चौसठ बार यहाँ पे बाद में बैटिंग करने वाली टीम जीतती है। तो आप ये चीज यहाँ पे देख के चल सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो जो यहाँ पे टोटल 117 मैचेस खेले गए हैं उसमें से 27 बार 150 के बिलो स्कोर रहा है, 27 बार 150 से एक सौ उनहत्तर के बीच में गया है, 35 बार 170 से एक सौ नवासी के बीच में रहा और 28 बार यहाँ पे 190 के ऊपर भी स्कोर जा चुका है। यानी कि ओवरऑल ये बैटिंग के लिए काफी अच्छा विकेट रहता है। कोई टीम यहाँ पे खुद खराब ना खेले तो काफी अच्छा स्कोर यहाँ पे बनता है। अब यहाँ पे हम लोग पेस वर्सेस स्पिन की बात करें तो जो लास्ट छह टी ट्वेंटी के मैचेस इसी सीरीज के जो यहाँ पे खेले गए हैं, अगर आप लोग उनमें देखोगे तो यहाँ पे 60 विकेट पेसर्स को मिले हैं, वहीं सिर्फ 16 विकेट स्पिनर ने निकाले हैं। तो आप लोग यहाँ पे साफ साफ देख सकते हो स्पिन के मुकाबले यहाँ पे पेसर्स कितना ज्यादा आगे रहते हैं। तो उसी के हिसाब से आप लोग अपनी टीम क्रिएट करना। अब यहाँ पे दोस्तों जो इसी सीरीज के यहाँ पे इसी वेन्यू पे छह मैचेस हुए हैं, उन छह मैचेस का आप लोग यहाँ पे स्कोर कार्ड भी देख सकते हो ताकि आपको यहाँ पे थोड़ा सा और समझ में आए।
तो दोस्तों इस सीरीज के जो यहाँ पे अभी तक छह मैचेस खेले गए हैं, अगर आप लोग छह में से एक मैच हटा दो जो शुरू वाला हुआ था, अगर आप उसको हटा दो तो उसके अलावा आप यहाँ पे हर मैच में देखोगे तो काफी अच्छा स्कोर यहाँ पे बनाए, हाई स्कोरिंग मैच रहे हैं। तो उसी के हिसाब से आप लोग अपनी टीम क्रिएट करना, ओवरऑल बैटिंग के लिए अच्छा विकेट रहता है, तो वही मान के आप लोग यहाँ पे अपनी टीम क्रिएट कर सकते हो। अब यहाँ पर दोस्तों हम लोग पहले बात कर लेते हैं मुंबई इंडियंस की टीम के बारे में। तो दोस्तों मुंबई इंडियंस की टीम की बात करें तो मुंबई इंडियंस की टीम ने इस सीरीज में टोटल अभी तक यहाँ पे तेरह मैचेस खेले हैं, जिसमें से चार जीते नौ हारे हैं। तो इनका इस सीरीज में अगर आप परफॉर्मेंस देखोगे काफी खराब रहा है। अब हम लोग यहाँ पे मुंबई इंडियंस की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में जानेंगे, तो आप लोग वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना ताकि आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में अच्छे समझ में आ जाए। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करें, सॉरी दोस्तों, तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग बात करें रोहित शर्मा की। राइटी बैटिंग करते हैं, काफी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, आप सबको पता है किस तरह के ये बल्लेबाज है। हालांकि अगर आप इनका रिसेंट फॉर्म देखोगे तो लास्ट के अगर आप पांच मैचेस का इनका फॉर्म देखोगे तो लगातार फ्लॉप चल रहे हैं, पर फिर भी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी और इस वेन्यू पे यहाँ पे रोहित ने काफी ज्यादा क्रिकेट खेला हुआ है, आप लोग यहाँ पे इनको लेके जा सकते हो। ईशान किशन है, विकेट कीपर बल्लेबाज है, उनतीस का एवरेज रखते हैं। लास्ट पांच मैचेस का आप लोग यहाँ पे सबका रिसेंट फॉर्म भी यहाँ पे देख के चल सकते हो। सूर्य कुमार यादव है, काफी इंपॉर्टेंट है, छत्तीस का एवरेज है, काफी अच्छा है, यहाँ पे काफी अच्छी हिटिंग करते हैं और रिसेंट परफॉर्मेंस भी देखोगे तो लगभग अच्छा खासा रहा है। तिलक वर्मा है, राइटी बैटिंग करते हैं, पार्ट टाइम ऑफ ब्रेक ये बॉलिंग भी कराते हैं, हालांकि बॉलिंग उतनी ज्यादा नहीं कराते हैं, आप लोग बैटिंग से यहाँ पे इनका देख के चल सकते हो। हार्दिक पांड्या अपने टीम के कैप्टन है, ये भी अभी इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि लगातार आप देखोगे तीन से चार ओवर की आपको यहाँ पे बॉलिंग भी दे रहे हैं, प्लस बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेते हैं। हालांकि इस सीरीज में बैटिंग से कुछ खास इनका नहीं रहा है, पर अभी बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट है। टिम डेविड है, राइटी बैटिंग करते हैं, ऑफ ब्रेक बॉलिंग कराते हैं। इस वेन्यू पे यहाँ पे डेविड का भी अच्छा रिकॉर्ड रहा है, तो इनको भी आप लोग यहाँ पे जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो। हेड टू हेड वेन्यू दोनों पे लगभग अच्छा है, तो वो अभी मैं आपको आगे दिखाऊंगा। नेहाल वधेरा है, लेफ्टी बैटिंग करते हैं, पैंतीस का एवरेज है, ये भी दोस्तों अच्छे खिलाड़ी हैं, अच्छी खासी हिटिंग करते हैं, इनको भी आप लोग जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो क्योंकि स्मॉल लीग में तो रिस्की है, बैटिंग इनकी नीचे आती है। नमन धीर है, इनको भी आप लोग एक जीएल में रोटेट कर सकते हो, स्मॉल लीग में इनको भी नहीं लेना है। अंशुल कंबोज है, नौ मैचेस खेले हैं, बाईस रन है, ग्यारह विकेट है, इनका टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड है। इस सीरीज में भी देखोगे तो दो मैचेस खेले हैं जिसमें दोनों ही में एक एक विकेट निकाला है और बॉलिंग भी लगभग अच्छे खासे ओवर की कराई है। तो कंबोज आपके जीएल के पिक रहेंगे, इनको आप लोग जीएल की टीम में जरूर ट्राई करना।
इनके अलावा दोस्तों यहाँ पे पीयूष चावला लेफ्टी बैटिंग करते हैं, लेग ब्रेक ये बॉलिंग डालते हैं। ओवरऑल देखोगे काफी अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं और रिसेंट अगर आप इनकी परफॉर्मेंस भी देखोगे तो लगभग इनकी ठीक ठाक यहाँ पे रही है। हालांकि इस वेन्यू पे स्पिनर उतना अच्छा नहीं करते हैं तो स्मॉल लीग में लेना इनको थोड़ा सा रिस्की हो जाता है। बाकी आप लोग जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो। जसप्रीत बुमराह आपके यहाँ पे मस्ट पिक रहने वाले हैं। रिसेंट परफॉर्मेंस देखोगे काफी अच्छी है, फर्स्ट बॉलिंग में डेथ में आते हैं और विकेट टेकर है। नुवन थुसारा है, इनका अगर आप यहाँ पे देखोगे काफी अच्छा है, सतासी मैच में 120 विकेट है। लास्ट मैच में दोस्तों ये सब्स्टिट्यूट प्लेयर के तौर पे नहीं खेले थे, रोहित खेले थे, तो यहाँ पर आप लोग ध्यान मत देना। तो इनका यहाँ पे थुसारा का देखोगे तो रिसेंट परफॉर्मेंस लगभग इनका ठीक ठाक रहा है और फर्स्ट बॉलिंग में ये भी डेथ में आते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी यहाँ पे जो बेंच पर बैठने वाले हैं उन सबके स्टार्ट्स आप लोग यहाँ पे देख के चल सकते हो। आप लोग चाहो यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेके चल सकते हो। बाकी इनमें से कोई भी खेलता है उसका स्टार्ट आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पर मिल ही जाता है। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग इनके स्टार्टिंग ओवर और डेथ ओवर्स के बॉलर्स के बारे में जाने तो यहाँ से आपको स्टार्टिंग में जसप्रीत बुमराह, नुवन थुसारा, अंशुल कंबोज ये आपको स्टार्टिंग में देखेंगे। डेथ ओवर में आपको यहाँ पे जसप्रीत बुमराह, नुवन थुसारा और इनके साथ में हार्दिक पांड्या ये लोग डेथ में दिखने वाले हैं। अब हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम के बारे में। तो दोस्तों लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम की बात करें तो लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम ने यहाँ पे तेरह मैचेस खेले हैं, छह जीते हैं, सात आ रहे हैं, तो ये इनका परफॉर्मेंस रहा है। अब हम लोग यहाँ पे लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में जानते हैं, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखना। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करें क्विंटन डी कॉक की, काफी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, ओपनिंग करते हैं, विकेट कीपिंग भी ये कर लेते हैं, पर विकेट कीपिंग अभी राहुल कर रहे हैं तो विकेट कीपिंग यहाँ पे डी कॉक नहीं करेंगे। डी कॉक आपको प्योर बल्लेबाज के तौर पे खेलते हुए देखेंगे, हालांकि अच्छे प्लेयर हैं, आप लोग लेके जा सकते हो, पर इनका रिसेंट उतना अच्छा नहीं है, पर फिर भी बड़े खिलाड़ी आप लोग ट्राई कर सकते हो। केएल राहुल है, बयालीस का एवरेज रखते हैं, रिसेंट परफॉर्मेंस देखोगे तो रिसेंट परफॉर्मेंस भी लगभग अच्छी रही है। और दोस्तों इनका मुंबई के खिलाफ काफी गजब का रिकॉर्ड है, अभी मैं आपको आगे दिखाऊंगा। मार्कस स्टोइनिस है, इंपॉर्टेंट है, राइटी बैटिंग करते हैं, राइट मीडियम ये बॉलिंग भी कराते हैं। अगर आप इनका इस सीरीज में देखोगे तो लास्ट के दो मैचेस से बॉलिंग नहीं कराई है, उससे पहले लगातार बॉलिंग भी करा रहे हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि अभी वन डाउन पर बैटिंग करने आ रहे हैं और हो सकता है एक आध ओवर की बॉलिंग भी कराई जाए। दीपक हुड्डा आपके जीएल के पिक है, इनका भी रिसेंट परफॉर्मेंस कुछ खास रहा नहीं है, हालांकि अच्छे खिलाड़ी है। निकोलस पूरन है, छब्बीस का एवरेज रखते हैं, रिसेंट अगर आप इनका देखोगे तो इनका लगभग इस पूरी सीरीज में काफी अच्छा रहा है। आयुष बदोनी है, राइटी बैटिंग करते हैं, ऑफ ब्रेक ये बॉलिंग कराते हैं, अच्छे फिनिशर है, इनको भी आप लोग जीएल में ट्राई कर लेना, अच्छी खासी हिटिंग करते हैं। कुणाल पांड्या लेफ्टी बैटिंग करते हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग कराते हैं। दोस्तों कुणाल पांड्या आपके यहाँ पे इस मैच में ट्रम्प पिक बन सकते हैं क्योंकि ज्यादा लोग इनको लेके नहीं आएंगे, पर अगर आप मुंबई की टीम ने सामने देखोगे तो उनके पास काफी राइटी बल्लेबाज है। अगर आप टॉप पे यहाँ पे ईशान किशन को छोड़ दो तो उनके नीचे सबके सब राइटी बैटर है, तो उनके आगे ये अच्छी खासी बॉलिंग आपको इस मैच में करते हुए देख सकते हो और बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेते हैं, तो ये आपके जीएल के काफी अच्छे पिक हैं। अरसाद खान है, बारह मैचेस खेले, जिसमें 122 रन है, 24 का एवरेज है, 6 विकेट है। ये बैटिंग भी काफी अच्छी करते हैं, बॉलिंग भी काफी अच्छी कराते हैं। लास्ट में तो बैटिंग से भी अट्ठावन रन की इनकी काफी अच्छी पारी रही थी, एक विकेट निकाला था, तीन ओवर की बॉलिंग कराई थी। उससे पहले का आप इनका यहाँ पे फॉर्म देख सकते हो। यदुवीर सिंह है, right and medium fast bowling डालते हैं, 24 मैच खेले, 104 रन है, 7 का एवरेज है, 17 विकेट है। बाकी इस सीरीज में अगर आप देखोगे तो लगभग दो मैचेस खेले हैं, दोनों में दो दो ओवर की बॉलिंग मिली है, उतना कुछ खास रहा नहीं है, तो इनको आप लोग जीएल में ही ट्राई करना है, स्मॉल लीग में नहीं करना है। Ravi Bishnoi wicket taker spinner है, पर इनका भी ये ये सीजन उतना अच्छा रहा नहीं है। बाकी आप लोग ट्राई करना चाहो तो इनकी टीम यहाँ पे लखनऊ की टीम बाद में बॉलिंग करे तब कर सकते हो। नवीन उल हक फर्स्ट बॉलिंग में इंपॉर्टेंट रहते हैं, डेथ के बॉलर और विकेट टेकर हैं। मोहसिन खान भी फर्स्ट बॉलिंग में ज्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रहते हैं, डेथ में बॉलिंग कराते हैं। रिसेंट परफॉर्मेंस आप इनकी भी यहाँ पे देख सकते हो, तो ये भी आपके फर्स्ट बॉलिंग में ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी दोस्तों यहाँ पे जो बेंच पर बैठने वाले हैं उन सबके स्टार्स आप लोग यहाँ पे इसी तरह देख के चल सकते हो, आप लोग यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेके जा सकते हो। बाकी इनमें से कोई भी खेलता है उसका स्टार्ट आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पर मिल जाएगा, तो उसके लिए आप लोग मेरे टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग स्टार्टिंग ओवर और डेथ ओवर्स के बॉलर्स के बारे में जाने तो यहां से आपको स्टार्टिंग में अरसाद खान, मोहसिन खान, यदवीर सिंह, ये आपको स्टार्टिंग में देखेंगे। डेथ ओवर में आपको यहाँ पे नवीन उल हक, इनके अलावा यहाँ पे मोहसिन खान और इनके अलावा आप देखोगे तो यदवीर सिंह, मार्कस स्टोइनिस, इनमें से भी कोई एक आ सकता है। वैसे कंफर्म यहाँ पे नवीन और मोहसिन ये कंफर्म रहेंगे, बाकी यहाँ पे यदवीर सिंह और मार्कस स्टोइनिस में से भी कोई एक डेथ में करा सकता है। लास्ट मैच में यहाँ पे यदवीर सिंह भी यहाँ पे अपना एक ओवर लेके डेथ में आए थे, तो आप ये चीज यहाँ पे देख सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग दोनों टीम्स के हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो दोनों टीम्स ने हेड टू हेड में टोटल यहाँ पे पांच मैचेस खेले हैं, जिसमें से एक मैच मुंबई ने जीता है, चार यहाँ पे लखनऊ ने जीते। तो हेड टू हेड में अगर आप देखोगे तो लखनऊ की टीम काफी ज्यादा आगे रही है। अब यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं top picks by head to head, यानी कि कौन कौन से वो प्लेयर हैं जो हेड टू हेड में अच्छा खेलते हैं, जिन्होंने अच्छा किया हुआ है। तो यहाँ पे आप सबसे पहले देखोगे केएल राहुल, काफी बेहतरीन रिकॉर्ड है, तीन मैचेस खेले, 234 रन है, 234 का एवरेज है। इन्होंने जो तीन मैचेस मुंबई के खिलाफ खेले उसमें से दो मैच में सेंचुरी लगाई है, तो इनका काफी गजब का रिकॉर्ड है। मार्कस स्टोइनिस ने पांच मैचेस खेले, 201 रन से 50 का एवरेज है, तो स्टोइनिस ने भी काफी अच्छा किया है। टिम डेविड ने तीन मैच खेले, 80 रन से 80 का एवरेज है, तो एवरेज इनका इस वजह से ज्यादा है क्योंकि बैटिंग करने काफी नीचे आते हैं और मोस्टली टाइम नॉट आउट रहते हैं। यश ठाकुर दो मैचेस में यहाँ पे पांच विकेट है। आकाश मधवाल का भी यहाँ पे दो मैच में पांच विकेट है। नवीन का यहाँ पे तीन मैच में पांच विकेट है। हार्दिक पांड्या का एक मैच में दो विकेट है। तो यही कुछ प्लेयर हैं जिन्होंने हेड टू हेड में अच्छा किया हुआ है, आप लोग यहाँ पे सबका देख सकते हो। अब यहाँ पे हम लोग जानते हैं इस वेन्यू पे किस किस ने अच्छा किया है, वो भी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं।
तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करें रोहित शर्मा की। काफी ज्यादा यहाँ पे क्रिकेट खेला हुआ है, मुंबई इंडियंस की टीम का ये होम ग्राउंड है और यहाँ पे रोहित ने काफी ज्यादा खेला है। तो आप यहाँ पे देखोगे पचासी मैचेस खेले हैं रोहित ने, चौबीस सौ पैंतालीस रन हैं, चौंतीस का एवरेज है, तो काफी अच्छा रिकॉर्ड यहाँ पे रोहित शर्मा का रहा है। सूर्य कुमार यादव का देखोगे अड़तालीस मैच में चौदह सौ तिरानवे रन हैं, उनतालीस का एवरेज है, तो इनका भी काफी अच्छा है। हार्दिक पांड्या ने तिरपन मैच खेले हैं, एक हजार उन्नीस रन है, बत्तीस का एवरेज है, प्लस तिरपन मैच में बयालीस विकेट भी है। केएल राहुल का यहाँ पर भी अच्छा है, तेरह मैच में छह सौ चौहत्तर रन है, इकसठ का एवरेज है, तो केएल राहुल आपके इस मैच में सीबीसी के भी काफी अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं। दीपक हुड्डा तेईस मैच में चार सौ निन्यानवे रन है, इकतीस का एवरेज है। क्विंटन डी कॉक चौदह मैच में चार सौ सत्तर रन है, छत्तीस का एवरेज है। टिम डेविड सोलह मैच में तीन सौ पच्चीस रन है, इकतालीस का एवरेज है। तो आपको यहाँ पे लगभग हर एक हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड अच्छा देखने को मिलेगा, क्योंकि एक वेन्यू जो रहता है वो हाई स्कोरिंग रहता है, तो यहाँ पे रन करना उतना ज्यादा कठिन होता नहीं है। तिलक वर्मा चौदह मैच में तीन सौ ग्यारह रन है, इकतीस का एवरेज है। इनके अलावा यहाँ पे बॉलिंग से देखोगे तो जसप्रीत बुमराह का यहाँ पे काफी अच्छा है, पैंतालीस मैच में पचपन विकेट है। आकाश मधवाल सात मैच में ग्यारह विकेट, मोहसिन खान के तीन मैच में पांच विकेट है। तो आप लोग यहाँ पे हर एक प्लेयर का देख के चल सकते हो। तो दोस्तों अब हमने इस मैच के बारे में सब कुछ जान लिया, हर एक प्लेयर के बारे में जान लिया। अब हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं जो फिलहाल मैंने इस मैच की आप लोगों के लिए बनाई हुई है। पर फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना, क्योंकि टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम होगी वो आपको टेलीग्राम पर ही मिलने वाली है, तो जुड़ जाना। लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए अब हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में मैंने यहाँ पे चारों विकेट कीपर्स को लिया है। यहाँ पे मैंने लोकेश राहुल को लिया है, पूरन को लिया है, ईशान किशन को लिया है, डीकॉक को लिया है। विकेट कीपिंग की बात करें तो विकेट कीपिंग अपनी टीम से लोकेश राहुल करेंगे और मुंबई इंडियंस की टीम से ईशान किशन करेंगे। तो ये दोनों विकेट कीपिंग करेंगे। बाकी पूरन और डीकॉक प्योर बल्लेबाज के तौर पर खेलते हुए देखेंगे, पर चारों अच्छे ऑप्शन है, तो मैंने यहाँ पे फिलहाल के लिए चारों को पिक किया है। डीकॉक का आप देखोगे सिलेक्शन कम है, पर बड़े खिलाड़ी और अच्छे प्लेयर है, तो मैंने इस वजह से फिलहाल पिक किया है। हालांकि रीसेंट परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं है, आप लोग चाहो तो ड्रॉप भी कर सकते हो। मैंने चारों को लिया है। बैटिंग सेक्शन में देखोगे मैंने यहाँ पे सूर्य कुमार यादव को लिया है, इनके अलावा रोहित शर्मा को भी लिया है। रोहित शर्मा का भी परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं रहा है, लगभग ठीक ठाक सा रहा है, तो मैंने फिलहाल इनको भी यहाँ पे लिया है। तिलक वर्मा आपके एक अच्छे ऑप्शन है, रिसेंट परफॉर्मेंस भी अच्छा है, तो अगर आप लोग सेफ जाना चाहो तो यहाँ पे रोहित की जगह या फिर डीकॉक की जगह तिलक वर्मा को भी लेके चल सकते हो। फिलहाल मैंने तिलक वर्मा को यहाँ पे नहीं लिया है। डी हुड्डा आपके जीएल के अच्छे पिक है, जीएल में जरूर रोटेट करना। डेविड भी आपके अच्छे पिक जीएल के लिए बन सकते हैं जब मुंबई इंडियंस की टीम पहले बैटिंग करे, तो इनको भी आप लोग जीएल में ट्राई कर सकते हो। बदौनो बदौनी को भी एक आध जीएल में रोटेट कर लेना। वधीरा भी अच्छे हिटर है, एक आध जीएल में इनको भी ट्राई कर सकते हो। तो जीएल के लिए आपके पास यहाँ पे काफी ऑप्शन है। धीर यहाँ पे उतने इंपॉर्टेंट है नहीं, बाकी यहाँ पे नीचे अभी कोई नहीं खेल रहा है, तो मैंने यहाँ पे इन दोनों को पिक किया है। ऑलराउंडर सेक्शन में देखोगे यहाँ पे मैंने मार्कस स्टोइनिस को लिया है, हार्दिक पांड्या को लिया है, इनके अलावा मैंने कुणाल को भी यहाँ पे फिलहाल के लिए पिक किया है, क्योंकि सामने मैंने जैसा आपसे बोला मुंबई के पास काफी यहाँ पे राइटी बल्लेबाज है, तो अच्छे खासे ओवर की यहाँ पे आपको बॉलिंग भी करते हुए दिख सकते हो और बैटिंग भी ये ठीक ठाक कर लेते हैं, तो मैंने इनको भी लिया है। बाकी नीचे यहाँ पे कोई नहीं खेल रहा है। बॉलिंग में देखोगे तो मैंने यहाँ पे फिलहाल के लिए जसप्रीत बुमराह को लिया है और नवीन को लिया है। अब इनके अलावा आपके पास जो अदर ऑप्शन यहाँ पे रहेंगे वो यहाँ पे पीयूष चावला है, अच्छे स्पिनर है। अगर मुंबई की टीम बाद में बॉलिंग करती है आप लोग इनको लेके जा सकते हो। मोहसिन खान आपके फर्स्ट बॉलिंग में यहाँ पे इंपॉर्टेंट बन सकते हैं, क्योंकि ये भी डेथ के बॉलर और अच्छी खासी बॉलिंग भी कराते हैं। तो लखनऊ की टीम पहले बॉलिंग करे आप इन पर ध्यान दे सकते हो। बिश्नोई का रिसेंट उतना अच्छा इस सीरीज में रहा नहीं है, बाकी विकेट टेकर स्पिनर है। आप लोग जीएल स्मॉल लीग दोनों में ट्रंप पिक के तौर पर ट्राई करना चाहो कर सकते हो। इनके अलावा दोस्तों थुसारा काफी अच्छे ऑप्शन आपके बन सकते हैं। इनका सिलेक्शन जरूर कम है पर ये विकेट टेकर है। अगर मुंबई की टीम पहले बॉलिंग करेगी आपको डेथ में भी देखेंगे, तो इनको भी मैं फर्स्ट बॉलिंग में लेके जा सकता हूँ, फिलहाल मैंने नहीं लिया। अरशाद खान बैटिंग भी काफी अच्छी करते हैं, लास्ट में बैटिंग से काफी अच्छा किया, इनको भी आप लोग जीएल की टीम में जरूर ट्राई कर लेना, अच्छी खासी बैटिंग भी करते हैं बॉलिंग भी कराते हैं। कोएटजी खेलते हैं, इंपॉर्टेंट है पर चांसेस कम है। कंबोज को भी दोस्तों जीएल में जरूर ट्राई करना, ये भी अच्छे बॉलर है। वाई सिंह चरक यहाँ पे उतने इंपॉर्टेंट है नहीं, बाकी नीचे यहाँ पे कोई नहीं खेल रहा है। तो फिलहाल दोस्तों जो मेरी यहाँ पे टीम बन रही है वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार है। अब यहाँ पे मैंने अपनी कप्तानी लोकेश राहुल को दी है, वाइस कैप्टन मैंने सूर्य कुमार यादव को किया है। आपके पास जो अदर ऑप्शन यहाँ पे सीवीसी के लिए रहेंगे वो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो हार्दिक अच्छे ऑप्शन है जो कि यहाँ पे बॉलिंग बैटिंग दोनों कर रहे हैं। इनके अलावा अगर मुंबई की टीम पहले बॉलिंग करे तो जसप्रीत बुमराह को भी आप लोग सीवीसी ट्राई कर सकते हो। तो ये चार बेस्ट ऑप्शन इस मैच में सीवीसी के रहने वाले हैं, आप लोग जिसको करना चाहो कर सकते हो। फिलहाल मेरी ये टीम है, अगर इस टीम में कुछ भी चेंज होगा तो आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरे टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना। लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल का। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। पूरा वीडियो वॉच करने के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों।